ऐख ना देखिए ना उसी अनुपात को भरने के लिए तो अभी 24 हजार सिपाहियों के बादी हो रही है और 26 की बाहली हो रही है साड़ह चार हजार दरोगा के बाहली हो रही है पर किलिए इसी महीने के अलाश्ट सब्ताह से सुरू हो रही है 2 चरनों में होगी और 20 बित्ते बित्ते के इस तक आते-आते हम साड़े 2,000 24,000 सब-न्स्पेक्टर का बहाल कर रहे है 2,000 ड्राइबर की बहाली कर रहे है 4,000 दरोगा की बहाली कर रहे है सरकार इतने संसाधन फेक रही है गाड़ी हो घर हो महिलाओं के लिए थाना में सोचाले की बेश्था हो हर थाने में वो अतिती मुकच्छ मनाने की बेश्थ सरकार संसाधन पूरा दे रही है और बहाली भी हो रही है कि आज बिहार में पुलिस को जो स्वतंत्रता प्राप्त है काम करने की कोई हम को कहे सिपाही से फरिश लेकर के एस पी आईजी तक कि कि किसी अपराधी के घर्दन पहांट डाले कोई पोलिट कल पेरवी करने वाले हों कि किसी डखे इतको चोर को रंगदार को क्रिम्नल को आप पकड़िए को प्राइए को को पोलिट कल पर भी करता है क्या कि यह चोर है इसको छोड़ और यह अपराधी इसको छोड़ दे कोई नहीं करता अगर कोई बोलता है तो जोट बोलता इतनी स्वतंतरता जी इस राज्य में है और अब वह वहम कराते हैं तो हमारी कम यह हें हमारी यह सरम की बात अग इधितनी स्वतंतरत पार आज बिहार में पुलिस को है उतन께서 मैं नहीं समझता कि देश के किसी दाजी की पूरी तरह से अपराधियों को द्वस्त किया जा सकता है अगर संकल्प से काम और सब को एक साथ होना होगा सिपाही को अलदार को इंस्पेक्टर को दरोगा को थंदार को हम टीम बना करकर हम लोग चलना चाहते हैं हम मौका देते है कि जो लोग अपने को जिनको दागी कहा गया हो समझते हैं कि हम निर्दोस हैं तो आराम से वो पिटी संदे हैं उसकी फिर से दुबार हम जाच करें कोई भेदभाव नहीं सरकार की नियत किसी को परिशान करने की नहीं है पुलिस मुख्याले हम करते हम तो एक सिपाही की इ है अपने डीएसपी पर अपने थानेदार पर अपने सिपाही पर अपने हॉलदार पर उन्हीं की उपलब्दी हमारी उपलब्दी है वो काम करते हैं तो हमारा नाम होता है वो काम नहीं करेंगे तो हम क्या करेंगे हम तो यहां बैठ करके उन्हीं से काम करवाते हैं हमारे स हमारे सब इंस्पेक्टर हैं हमारे डी एस पी हैं हमारे एस पी हैं यही काम करते हैं हम लोग क्या करते हैं हम लोग के हम बैठ करके केवल नीती निर्धारन करते हैं काम तो ही करते हैं